Hello friends and welcome back to Chikki's Biology another video tutorial. In this video tutorial I am going to discuss about AICTE GATE Scholarship. आज हम लोग बात करेंगे AICTE GATE Scholarship के बारे में और मैं आप लोगों के साथ में in detail इस वीडियो में डिसकस करूँगा कि इस scholarship को लेने के लिए या इस scholarship को पाने के लिए आप लोगों को जो application form है वो कैसे fill करना होगा या friends eligibility criteria क्या होगा और stipend आप लोगों को कितना परमन्ती यहाँ पर मिलेगा कितना money, कितना पैसा आप लोगों को परमन्ती यहाँ पर मिलेगा इस scholarship के थुरू First of all आप लोगों को अपना GATE exam qualify करना पड़ेगा या आप लोगों को अपना GPAT exam qualify करना पड़ेगा अगर आप लोग pharmacy domain से बिलोग करते हैं तो आप लोगों को GPAT exam qualify करना पड़ेगा इस scholarship को लेने के लिए फर्दर अगर आप लोग M pharmacy course करते हैं अगर आप लोग M tech course करते हैं तो आप लोगों को GATE exam वहाँ पर qualify करना पड़ेगा और friends ये जो दो exam है इन दो exam को qualify करने के बाद ही आप लोगों को AICTE जो है वो आप लोगों को scholarship provide कराएगा और friends जो AICTE है इससे बहुत सारे affiliated colleges इंडिया के अंदर हैं और इन colleges में अगर आप लोग अपना M E course करते हैं आप लोग अपना Master of Engineering course करते हैं या आप लोग अपना M Tech course करते हैं या आप लोग अपना M Pharmacy course करते हैं या आप लोग अपना M Architecture course यहां से करते हैं Master of Architecture course आप लोग यहां से करते हैं तो यह जो scholarship है या आप लोगों को AICTE provide कराएगा तो friends जैसे आप लोगों को पता है कि जो gate के थुरू आप लोगों को scholarship मिलती थी अगर आप लोग M-Tech course करते थे किसी भी IIT में, NIT में या IISC में वो बंध हो गई है वो आप लोगों को आप अब नहीं मिलती है बट अगर आप लोग AI, CTE आप लोग इससे affiliated अगर institutions में आप लोग admission लेते हैं इन सबी courses में जो मैंने आप लोगों को भी बताया तो आप लोगों को यहाँ पे 12,400 पर मन्त आप लोगों को scholarship मिलेगा और यह scholarship आप लोगों को 2 years के लिए मिलेगा यानि आप लोगों को 24 months के लिए यह scholarship AICTE आप लोगों को provide कराएगा और friends आप लोग जो है इस scholarship का जो application form है वो कैसे feel कर सकते हैं आप लोगों का eligibility criteria क्या हो सकता है और friends इस type and आप लोगों को कितनी मिलेगी है हाँ पे sorry इस पे हम लोग in detail अपनी इस particular वीडियो में आज discuss करेंगे तो आप लोग मेरे साथ में इस वीडियो में starting से लेगे and तक यहाँ पे जरूर बने रहें तो friends जो application mode है वो online होगा और आप लोगों को application form में जिस भी एक AICTE का जो institution है जहांसे आप लोग अपना वो course कर रहे हैं उस institution की आप लोगों को पूरी detail वहाँ पे देनी पड़ेगी और आप लोगों को वो form वहाँ पे online फिल करना पड़ेगा और website जो है वो website भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगा और अपनी इस video की description box में भी उस website को मैं वहाँ पे आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँगा जिस पर आप लोगों को जाके online वहाँ पे apply करना है तो friends जो documents हैं उसके बारे में यहाँ पे थोड़ा discuss करते हैं कि कौन-कौन से documents आप लोगों को महाँ पे require होगे या कौन-कौन से documents की आप लोगों को महाँ पे need होगी जब आप लोग इस application form को महाँ पे fill करेंगे तो friends आप लोगों के पास में अगर आप लोग जैसे कि आप लोग अपना mtech course करने जा रहे हैं या m architecture course आप लोग करने जा रहे हैं आप लोग master of engineering course करने जा रहे हैं जो आप लोगों का gate का जो scorecard है जो आप लोगों ने gate का exam qualify किया है वो आप लोगों को महाँ पे चाहिए और अगर आप लोग M pharmacy के लिए जा रहे हैं या M farm के लिए जा रहे हैं तो GPAT का जो scorecard है उसकी scan copy आप लोगों को महाँ पे upload करने पड़ेगी application form में आप लोगों को फर्स्ट पेज ओप बैंक पास्ट बुक फोटो कोपी आप लोगों को आप इसकेन फोटो कोपी upload करने पड़ेगी जिसमें आप लोगों का नाम आप लोगों के बैंक की पूरी डिटेल IFC code और friends आप लोगों का जो ब्रांच है उसका नेम वहाँ पे आप लोगों को उसमें होना चाहिए और वो आप लोगों को फिल करना पड़ेगा एक और यहाँ पे important information आप लोगों के साथ में share करूंगा कि joint account is not permitted joint account जो होता है वो वहाँ पे allow नहीं है तो आप लोगों का जो separate account है जो जो आप के नाम से है वही वहाँ पे allow होगा यह आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए तो friends से scan copy आप लोगों को वहाँ पे चाहिए होगी जो require है cast certificate की अगर आप लोग भी लोग करते हैं SC से, ST से या आप लोग OBC है या फिर अगर आप लोग physical handicap है तो उसका certificate भी वहाँ पे आप लोगों को जरूरी है वहाँ पे require है और friends से online जो है आप लोग application form फिल कर सकते हैं website जो है वो यहाँ पे aicde slash india.org है तो friends से यह website है और इस website को मैं आप लोगों के साथ मैं इस video के description box में भी यहाँ पे share करूँगा और अगर अभी तर आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया तो आप लोग चैनल को subscribe जरूर कर लें क्योंकि next video भी जो मैं आप लोगों के लिए चिकीजबाइलोजी चैनल पे लेकिया होगा उस video का notification आप लोगों को तब ही जाएगा अगर आप लोगों ने चैनल को subscribe करने के बारे में bell icon के बटन को प्रेस कर लिया है और friends जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि gate के थुरू जब आप लोग NIT में, IISC में या फिर IIT में आप लोग further Mtech की लिए जाते थे तो जो वहाँ पे आप लोगों को 12,400 रूपीज जो मिलते थे वो वहाँ पे गौर्णमेंट ने उसको बंद कर दिया है बट अगर आप लोग AICTE के किसी भी institution से अपना जो courses मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया ME, M architecture, M pharmacy या आप लोग Mtech course करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे 12,400 आप लोगों को पर मन्त यहाँ पे मिलेगा और friends, आप लोग AICTE के जो colleges हैं वहाँ पे जो rule है वो scholarship नहीं मिलने वाला, stipend नहीं मिलने वाला वो वहाँ पे अभी वहाँ पे उसका कोई role नहीं है वो वहाँ पे भी उसको नहीं माना जा रहा है और वो वहाँ पे उसकी कोई value नहीं है तो यहाँ पे आप लोगों को इस typeend मिलेगा So thank you friends, thank you for watching और इस videos related अगर आप लोगों कोई question है, कोई query है या आप लोगों के मन में कोई भी छोटा या बड़ा doubt है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में जरूर टाइप करें और आप लोग मेरे साथ में ऐसे ही बने रहें चिकीज बाइलोजी चैनल पे ऐसे ही आप लोग चिकीज बाइलोजी चैनल को subscribe करते रहें ऐसे ही आप लोग इन सभी वीडियो को अपने फ्रेंड्स को अपने बेजमेट्स को अपने क्लींस को अपने जूनियर्स को आप लोग सेंड करते रहें so thank you friends